हाई फ्रेंड्स वेलकम बैक तो माई जैनल कैसे हो आप लोग आप सब बहुत अच्छे होगे वैसे आज मुझे आप लोगों को किसी से मिलवाना है तो इतनी जल्दी चले मत जाना उससे पहले थोड़ी सी पढ़ाई करते हैं उसके बाद मैं उससे मिलवाती हूँ आप लोग है और वो है एक्सक्रीटरी सिस्टम तो क्या आप लोग एक्साइटेड हो उन से मिलने के लिए वैसे ना पता है मुझे इसकी एक्सपेक्टेशन नहीं थी कि ये इतना जल्दी आ जाएगा इसका डिलेवरी डेट कुछ जादा आगे था बट अनेक्सपेक्टेड़ी ये ब बट ये कुछ अलगी है और रही बात मेरे अनबॉक्सिंग करने की एक्सपेरियंस की ये बिलकुल भी अच्छी नहीं क्योंकि मुझे समझी नहीं था किधर से खोलू किधर से नहीं मतलो इतना जादा और ना इसके साथ लड़ाई करने पड़ती है मुझे और ये है मेरा न दिया है मुझे कि मैं क्या ही और इसे चीज के लिए मैंने इसे ओर गिया था और वैसके मुझे डायरी इसकी बहुत जादा सोख है और मैं जब भी अपसट होती हूँ या फिर बहुत जादा ख़श होती हूँ तो मैं अपने स्थोस से बात केरती हैं और जो अभी आप ये ये करिंट टाइरी है जिसमें मैं अपनी लाइफ की बहुत सी चीजे लिख चुकी हूँ जो सायद मैं कभी किसी को बतानी पाई ये दोनों ही नहीं मेरे पास एक और बहुत ही प्रिशियस टाइरी है जो मेरे पापा ने दी थी मुझे बहुत पहले और ये तना ज्यादा खास है ना कि मैं इसको कोई भरना नहीं चाहती हमेशा इसको अपने पास रखना चाहती हूँ तो इसमें बहुत कम लिखती हूँ मैं सायद आपने नोटिस नहीं किया होगा पर अक्सर मैं अपने वीडियो के बीच में जब रिकॉर्डिंग करती हूँ पढ़ाई करती हूँ तब भी मैं इसमें कुछ ना कुछ लिखती रहती हूँ जब भी मेरा माइन डिस्ट्रैक्ट होता है कुछ दिमाग में चलने लगता है तो मैं बस इसमें लिखना स्टार्ट कर देती हूँ और ये बिल्कुल मेरी एक फ्रेंड की तरह मुझे कंसोल करता है मुझे एक स्ट्रेंथ देता है और इसमें लिखकर ना मैं अपने आपको और भी ज़्यादा स्ट्रॉंग महसूस करती हूँ और इसलिए ये मेरे सबसे अच्छा दोस्त है अगर आप भी इसकी तरह मेरे दोस्त बनना चाहते हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बन जा मेरे दोस्त